तथागत सम्यक संबुद्ध को मेरा त्रिवार नमन है वंदन है, उनके द्वारा उपदेशित धम्म को मेरा त्रिवार नमन है वंदन है, और उस धम्म के प्रचार प्रसार में लगे हुए विक्षु संग को मेरा त्रिवार नमन है वंदन है. तो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूं। 14 अक्टोंबर 1956 को विजया दश्मी के दिन बाबा साहब ने हमको हमारी पुरानी पहचान से अवगत कराया भारत के लोग मुलतहा तथागत सम्यक संबुद्ध के अनुयाई थे और बाबा साहब ने घर वापसी का प्रोग्राम बनाया। 14 अक्टोंबर 1956 को विजया दश्मी का दिन वह दिन था वो घर वापसी का दिन था। क्योंकि जो लोग भटक चुके थे वर्नवयोस्ता के कारण, जो लोग भटक चुके थे जातिवयोस्ता के कारण, जो लोग भटक चुके थे अंदविश्वास के कारण, जो लोग भटक चुके थे शुवाचूत के कारण, जो लोग भटक चुके थे अग्यान के कारण, उन सब लोगों को एक रास्ते पर लाने का काम बाबा साहब ने आधुनिक भारत के अंतर किया तो मैं जो आपको बताना चाह रहा हूं कि बाबा साहब ने हमको बोद्धम के ही दिख्षा क्यों दी उसका पहला मुल कारण था कि हम पूर्व के ही बोद्धिष्ट थे ये तो पहला कारण है लिकिन इससे भी बड़ा महत्वपूर्ण कारण है कि बुद्ध एक सम्यक संबुद्ध थे सम्यके ने सही प्रकार के सम्बुद्धे ने बुद्ध के अंधर में बुद्धों के अंधर में भी सम्यके ने सही प्रकार के बुद्ध हुए जिनों ने अपने पूरे धम्म को सु व्याख्यात किया, अच्छे तरीके से व्याख्यात किया अर्थ और विंजन के साथ उन्होंने हर चीज को बोली, हर चीज को कहा और कहा ही नहीं, बलकि उन्होंने पुर्य ब्रमान्ड के लिए ब्रमान में बसने वाले प्रानी मात्र के लिए एक जीवन जीने का रास्ता बताया क्योंकि तथागत के पहले लोग आत्मा, प्रवात्मा, विश्वर, चमतकार, दैत्यभूत और नाना प्रकार के परिकलपनाओं में बढ़के हुए थे कुछ लोग ये मानते थे कि जो शास्त्र है वो इश्वरी क्रत है, इश्वर ने आके लिए है कोई कुछ चमतकार की बात करता था, कोई कुछ लेकिन तथा आगत, सम्यक, सम्भुद्ध, हिनों ने किसी बात को घुमाया नहीं, फिराया नहीं, जो सत्य था, जैसा था, वह इसा ही के दिया। क्योंकि उनको ये चीज की कोई बात की ना आंतरिक रूप से डर था, ना बाहिय रूप से कोई दबाव था, वो निस्वक्ष रूप से बात अपनी रखते थे। YouTube मैं प्रवचन के सिंटर में एक इनसान रहता था. और इनसान कईसे सुखी हो ये बात सबसे पहले उनके धम्मक के अंदर में केद्रबिन्दू थी। क्योंकि इनसान मानव जब सूशिक्षित हो जाए está seems always interpreinas it हो जाएगा डिसिप्लीन हो जाएगा और यह पूर्णता निर्मन हो जाएगा शुद्ध हो जाएगा तो ऐसा प्रोग्रेसिव इंसान अपना भला तो करेगा ही करेगा समाज का भला करेगा रिष्तेदारों का भला करेगा देश का भला करेगा विश्व का भला करेगा वो सामान्नी विद्वान नहीं थे, विद्वानों में भी महा विद्वान थे, उनको बुद्धी की ललक ज्ञान लेने की ललक बच्पन में थी, और उनके पिताजी महान बुद्धिमान वेक्ती थे, उनोंने उस समय के जितने भी प्रक्ष्यात विद्वान थे, उन सब यान दोतम को शिक्षा के लिए भेजा और उस शिक्षा के कारण उनको बहुत सारी चीज़े सिखने को मिली और उसमें भी सबसे जो महतकुर्ण चीज मिली वो मिली उनको मैत्री पर ध्यान करेने का जो प्रशीक्षन था कि सार जंता सुकी हो सब लोग सुखी हो, सब लोग आनंदित हो, पसुपक्षिये आनंदित हो, पेड़ पोदे हरे भरे रहे, पानी स्वच्चे रहे, बादल आते रहे, पानी बरस्ता रहे, और सारे लोग एक दूसरे का आदर करे, सनमान करे, सारे लोग सुखी रहे, ऐसे सुखी की भावना, पर और जब वो ध्यान करते थे तो ऐसे वेक्ति के अंदर में जो किसी को पराया मानता ही नहीं हो जो सब के बारे में अच्छा सोचता हो अगर ये एजुकेशन घर से ही मिलना शुरू हो गई तो करूना हाना स्वभाइग बात क्योंकि मुईत्री के बाद ही करूना आती है तो उ जैसी इनको पता चला कि इस निरफराद हंस को किसीने मारा है तो यह दोडय है और इनों ने उस हंस का थीर निकाला और तीर निकालने के मैं उसले बाद उस rich needs hit और उसको अपने च्छाती से लगा या दिवधत्त अदर से आया मेरा peach थिखा क्या तुने उनला है तो बोले उसका मालिक तो में मुझे हन्सत続 दो तो तुमको थिए तूको थिपनी दूँगा तो दोनों की भैस हो गई बच्चेत इतनी बढ़ गई कि वो कि जो राज दरवार तक बात गई राज दर रहने निया कि जो बचाझने सपा जो आपके मालिक हो सकत जो आपके ऊपर वर न वह तरूप रहे हैं अपकين मालिक कैसी हो सकते हैं जो आपके घुरु कैसे हो सकते हैं जो आपको निच कह रहे हैं और छुआ चुटी कर रहे हैं और बहुतीन हैं क्योंकि वो आरको हो मनुष्य से भी नीच गिरा रहा है आपको अफरादी बना रहे है तो आपका turbo to system आपका गरवड कर रहे है । उपती फीजीच्टम कर रहे हैं धर्म सिद्धे मारने वाली परीकलपना है लोगों चालू रखुए है मुर्तियों की पूजा करो वर्ने वस्ता मानो जाति वस्ता मानो चुवाच उत्मानो एक दूसरे पर अत्याचार करो लड़ते रो शराप पीते रो सोचने की जरुवत नहीं और वो भी धर्म बना के करो कि धर्म के नाम पे धंदा बनाने वाले लोगों का तथा अगत ने सबसे पहले विरोत किया और ने वर्ने विवस्ता को एक विकृत दिमाग की परिकलपना बताया और जिन लोगों ने वर्ने विवस्ता के सपोर्ट में साइट लिख के रखे हैं उनको मानसिक विकृत विक्त जब मन अकूरिशल्था की एरिया में चला जाता है तब वह हीजेक हो जाता तो इस में है तो उसको अदमी दुरूपयोग करता है और उसको अिसा लगता है कि कितने लोगों को पिडा दू कितने यह करू बस उसका स्वार्तर रहता तो वह अपने आसपा से खूली बना दाहे अपने कुछ लोगों की टोली बनाता है और वो टोली चाहती कि लोग पीडित हो लोग प्रताडित हो उसको बड़ा मज़ा आता है इसलिए जो लोग वर्नेवस्ता जातीवस्ता उसनीच मानने वाले लोग उनको दंगा फैलाने में मज़ाता है उनको धर्म के नाम पे एक वानने इसलिए रात दिन जब सव्यक संबोधी तथागट को प्राप्त हुई तो अपना संग बना के रात-दीन परचार-परसार कर रहे थी हृण किया उनके भालानों के घर में जाकर इनकिंपतिन रहे थे तथागट नहीं किया उनको कुछ भला-बुला करते नहीं तो क् उनके दुश्मन्ते बिलकुल नहीं थे în क्या वो उन दुरबुद्नी सुनल्चे गलतमारगब। क्या वह परताड़ित, मैं स्वाहिपशना किया यह रहे थे, सम् दमेपर भूर्णा थे 그렇। तीन कषीमर से ज्याद आपने पास नहीं रखता है। विक्षा के लिए करोड़ा था और जितना भी कुछ धान आता था जितना भी जमीन मिलती थी जो भी धान में मिलता था पुरा संग के लिए जाता था और संग का कारे क्या था संग का कारे मानो मात्रे की सेवा करना उसके लिए ग्यान के रास्ते तयार करना उसको प्रवचन द नोस Запadनाब दिन भर तो बीकाडिय और नंतर है कि चार और पाज घर में जा के जितना भोजन मिला उतना खाना है और फिर घ्यान अर्जन में अपना समय लगाना है o यह यह जन अरजन करके अपना तो भला करना है करना है ताके भी जब जाएंगे तो उनको उस ज्ञान के बारे में प्रवचन देना है, उनको सदमार्ग, सनमार्ग के बारे में बताना है, उनके भलाई के बारे में बताना है, तो तथागत ने अपने संग की भूमिकाहशी रखी, तो बाबा साहब ने पूद्ध धम्म की दिक्षा यह सबसे महत्तपुर्ण पाइन तब धम्म की दिक्षा के वली अब लोग ते कुछ कहते हैं कि उन्होंने हिंदु धर्म को छोड़के बुद्ध धर्म की दिक्षा ले अब उनका कहने का तात पर हो सकता कि मैं हिंदु था हिंदु मरुंगाने अब लोग हिंदु बोलते थे उन्होंने भी बोल दिया हो अलग बाते लेकिन क्या बाबा साब हिंदु थे बिल्कुल नहीं थे क्योंकि जनुव पहिंने का अधिकारी नहीं था जनुवी नहीं पहिंते तब तक कोई हिंदु नहीं होता तब तक कुछ नहीं है जनुवी नहीं नहीं करते थे तो वो तो और 30 उद्र में आते थे, तो फिर हसे हिंदु काई किते होते ही नहीं, लेकिर कहने नुसार बोलना पड़ता था। तो जो जानवर के स्थर पे जो गिरेवे लोग थे, जिनको अकल नहीं थी, उन अकल जानवर के गिरेवे लोगों में सदभुद्धी डालने का काम बाबा साब ने किया, और सदभुद्धी किस माध्यम से दाली, धम्मो के माध्यम से डाली, यह बहुत सोचने वाली बात, जो उनके ब्रेन को डेवलब करने का काम बाबा साथ ने किया, और ब्रेन को डेवलब करने के लिए क्योंकि जिस देश का इंसान, मानो, अगर सुखी नहीं है, समरुद्धी नहीं है, आरोग्या मतलब अच्छा स्वास्त नहीं है, तो वो डेश डेवलब कैसे होगा, क्या देश क एक सु शिक्षित समाज का होना जरूरी है, नेतिकवान समाज का होना जरूरी है, क्योड़ पेट्रोल डिजल और गयास के किम्ते बढ़ा के आप समाज की भलाई नहीं कर सकते हो, सोचन कर रहे हो, अब जाके देखो, लोग किराने प्म कर के पेट्रोल डिजल डाल रहे हैं, अपके पास श्यासन चलाने की युग्यता नहीं है इसलिया पेट्रोल, डीजल और घ्यास पर ही अपने सत्ता श्याता को चलाना चाहर है यह उक्र लिफ से नहीं होगा आपको मानोमात्र के कल्यान के वारे में जानकारी ही नहीं है Google बेशिक alla चीज जरूरत हे वह अ है एजूकेशन फिरी हो पूरा एजूकेशन स्वास्ति सेवाय फिरी हो और ऊटहिक देने के जो स्कूल है सिस्टम है वह फिरी हो तो यह görत जो वेक्ति की इंकम बढ़ेगी जो स्किल बेस होगा जब इंकम बढ़ेगी और समुव पुरा समुव देश की उन्नती के बारे में सोचेगा धर्म की उन्नती के बारे में नहीं देश की उन्नती के बारे में देश के है तुम्हारा धर्म रहेगा और देश नहीं है तो तुम्हा मुर्ति के नाम पे लोगों को अनपड रखना है और वहां से वोट हाशिल करके अपने सप्ता में जाना क्योंकि उनके पास योग्यता ही नहीं है वो डेवलप्मेंट की बात करके विकास की वोट ले नहीं सकते हैं तो एक तंत्र तयार करने की जरूरत है कि महामारी आये ही न अफ़े हम पता कर लें जैसे मोसम इबाग पता कर लेता है न कि बारिश आने वाली है तो मच्षवारों को बहुते है बहार आ जाओ, समुर्यतर के लोग चलो जाओ तो महामारी का पहले से ही अंदेशा लग जाए तो पहले इसकी तैयारी कर की जा सकती है किसी अन्य देश क जो घटना घटी है वो हमारे देश में आ सकती है ये भूलने की ज़रुत नहीं है क्योंकि अभी हम लोग अठ्रावे सदी में नहीं रह रहे हैं हम लोगे किस्वे सदी में रहे हैं और येरोप्लेन से आवागमन एक कंट्री से दूसरे कंट्री में हो रहा है तो हमारे लिए विश्व की सीमाय नहीं रही अभी अभी सीमाय खतम हो गई है इसलिए एक देश के अंदर जो घटना घटी है वो दूसरे देश में घटी है ये जानकारी रखके काम करने की और समझने की जरुतर इसके लिए प्लानिंग सरकार को करना चाहिए तो सरकार ने इस की रोना के चाहिए प्लाइड की अंदर में जो प्रावेट मजदूरी कर रहे थी जो प्रावेट चोटे दुकान दार थी हाट्टेला लगाने वाले थी इनके लिए विसेश पैकेज की लागू करने की ज़रूत थी लागू नहीं किया कितने लोगों को पैसा दिया क्यों नहीं दिया है पता नहीं क्या इनका मैंजमेट कम जो रहे हैं पता नहीं सोचने वाले वी Yo Everything तो बाबा साहब को ये पता था कि इस देश के एकानामिक लेवल इदर उदर आने वाले समय में होगा ये बाबा साहब को बिल्कुल पता था इसलिए बाबा साहब चाहा रहे थी कि इस देश के अंदर एक बुद्धी जी उवर्ग निर्मान हो यह बुद्धिजब देने के पीछे कारण था दूसरी चीज बाबा साहप एंडियोज अल्रूप से अपना एजुकेशन सिस्टम करेट करना चाह रहे थे एजुकेशन केवल साहिकसिनिक एजुकेशन नहीं बिख्षियों के लिए भी एजुकेशन सेंटर खोलना चाह रहे थे उसके लिए उन्हें ने टेनपाइन प्रोग्राम के अंदर में जो महत्वपुर्ण तीन चार पाच प्रोग्राम है उसमें एक चिकिस्सा का भी प्रोग शेजा नालन्दा तक्से शिला के रहा फर इसमें आप इसकोल ओपन कर सको उसमें हाल हो लाइबरेरी हो और सभी दर्मों की किताबे उसमें कंपरेटिव स्टड़ी हो मेडिटेशन सेंटर हो खेलके लिए अलग इए हो रिसर्च सेंटर हो और बच्चों को कि बच्पन से यह तैयारी करवाई जाए भिक्षियों को ट्रेनिंग दी जाए ट्रेंड करके उसके बाद में उनकी और भी एक ट्रेनिंग का वहां पर यह थार वो था कि राजनेता जो राजनिती में जा रहे उनको भी नईतिकवान बनाया जाए कि विदान सभा लोकसभा के अंदर में किस प्रकार के क्योशन उठाना है क्या नहीं उठाना है कैसे बोलना है क्या तैयारी करना तो वही पर उसी सेंटर के अंदर में शारीरिक खेल है कराटे है कुंकू है सारी चीजों का उसका मल्टी मल्टी टास्किंग प्रोग्राम था तो बाबा सहाब का बुद्धिज्म देने के पिछे एक और उद्धेस्थार वो था इंटर्नेशन लेवल पे जो बुद्धिष्ट कंट्री है उनके साथ एक अच्छा समंध स्थापीत करके भारत को एक बनवान भूमिका में क्रेट करना एक बहुत महासक्तिशाली बनाना औ और भाबा सहाब को एक चीज भालूम थी कि इस देश के अंदर में बहुत सारी रख्तरंजित क्रांतिया हूं कोई खतम करवाना और जिंदगी भर के लिए उसकी गुलामी को खतम कराना के देश को को गुलामी नहीं कर पाय क्योंकि देश को गुलाम करने का जो मूल कारण उनने शोत्किया वह मूल कारण था वर्नेवस्ता जातिवस्ता के कारण लोग और जातिवस्ता के कारण लोग आपस में बटे और आपस में बटने के कारण कमजूर हूए और जो कमजूर होता है उसको भारी आकरमनकारी हमला करके गुलाम बना देता क्योंकि यहां पर वर् जब दूम से चत्री हो तो तुम ही षस्त्र पकड़ सकते हैं यह लोगों को तुम मैं नोग गुपातो भूज घितनी लोग चाहिती कि यह करो तो हमक्रे निचली करती अचुछी काम करो तो यह जो बेड व्यवस्ता थी जो गलत मेंटलिडिके लोगों ने देवलब की ती उस व्यवस्ता को खतम करने का काम बबासाब करना करना चाह रहे तू और इसलिए उनों ने जो सविधान की जो ड्राप्टिंग की कांस्टुशन की ड्राप्टिंग की इसलिए अल्च. 17 ड सबस्कित्स खत्म करने के वारे में इस को सब्सक्राइब बन करे जा सकता है या सब नियाएपालिका को सवतंत्र कारत शाली और भाबा साद हो लिकिन हुआ क्या? क्या constitution धंग से लागू हो पाया? नहीं. क्योंकि बाबा साब जो समाज की रशना करना चाह रहे थे बुद्धिजमत देने का मतलब एक democratic रूप से समाज की रशना करना, तैयारी करना क्या ऐसा हो पाया? बिल्कुल नहीं हुआ. लेकिन प्रोसेस जारी है अगर यह समाज योस्ता अगर ढंक से नहीं सुधरती तो समीधानी कुरूप से काम कैसा होगा यहां तो लोग मुर्ति के नाम पे मंदिर के नाम पे मजजित के नाम पे इसके नाम से वुड़ देते झान है और नेता धर्मगुरू बनते हैं तर नेता है काम तुम हए भनोन धर्मगुरू बनेर के भात करता है बहुए जाके गंटी हिला रहे हैं। में थोड़ी है उन्सत्के अंदर इंदर में उक्ाम नहीं है। संसत्त के अंधर में लोग कल्यानकारी योजनाव के लिए बजट सेल्चन करना लोगों के दुख-दरद को समझना समस्यवा करना इसके लिए बिदान सबार लोक सबार इसके लिए थोड़ी आपको अंधर विश्वास पहलाने के लिए तो भारत का नव निर्मान करने के और महित्री समंद स्थापित करना चाह रहे थी विश्वापी, लेकिन इससे भी बड़ी एक चीज है कि तथा अगत्त ने जो अपने धम्म का जो आपजेक्ट रखा वो इनसान रखा और इनसान सुकी कैसा हो, दुख्क से मुक्त कैसे हो, उनने का दुख्का है, दुख्का का तो लोगों को सुकी करना ये इसके पीछे का अबजेक्ट है, लेकिन जिनके धन्दे गायब हो रहे थे तथागत के उपदेश्चे वो विरोधी हो गए, उनने बुला आरे, इनकी ये कारण तो हम नईतिकवान बनने के लिए आगे बढ़ना पड़ रहा है, लेकिन आगत के उपर शोध होने की जरूरत है इस देश के अंदर पे, क्योंकि हम चाहते है कि ये देश की जिड़ी भी बड़े, हम चाहते है कि ये देश का नागरिक प्रबुद्ध हो हम चाहते कि महंगाई नीचले लेवल पे हम चाहते कि लोगों का उतपादन बड़े, लोगो सभीधान का बेशी बुद्धिजम के वेश पर है समानता मेत्रितवा बंदुतवा और न्याय पर आधारी सभीधान है भारत के लोग भारत को प्रबुत्व संपन गनराज्य बनाने के लिए गनराज्य मतलब एक दूसरे के सलाम अशुराज लेकी राज लोग बूल रहे हैं नहीं नहीं हमको अकेले ही चला सकते पूरा देश कैसे चलाओगे भई क्या चलाओगे आपको इतना दिमा कैसे आगा है आप सारा सिस्टम कैसे कर सकते हो नहीं कर सकते हैं इसलिए संगटन की जरौत है इसलिए थोड़े भूत व्यापारियों के नाम चे सरकार चलाने से अच्छा है जनता के लिए सरकार चलाओगे कि लोगतंद्र का मतलब जनता के लिए चलाईवी सरकार होता है जनता के लिए तो वर्निवस्ता जाती वेक्सता समाती करने के लिए आगे आके काम करना पड़ेगा और राजनितिक के अमे चाहती हो अगेद के लिए दो ज्रहता पत्का है राजनितिक जो छोटी चोटी पार्टिया लेकिन सविधान को मानने वाली पार्टिया, समानता बंदत्वा, न्याय आधारित व्योस्ता लागू करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को इखटा आकर आने वाले चुनाओं में अपनी शक्रिय भागेदारी दिखानी होगी, और अब आपने गलत तरीके से जनता का स्वशन करके जो आप टैक्स ले रहे हो आम जनता से जो विचारा तीन सो रुपे कमाने वाला मजदूर है, वो सव रुपे का पेट्रोल डालके काम पे जा रहा है, दो सो रुपे में क्या करेगा, बच्चों को खिलाएगा की पढ़ाए सोचने वाली बात है, आज ग्यास टंकी जो साड़े तीन सो की टंकी सास्तौ आट सो पे जारी जो पेट्रोल पचास रुपे का होना चेहता ज्यादा ज्यारा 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 तो अनाप शराब वसुली करने से काम नहीं चलेगा, शिक्षा का तंत्र डेवलप करना होगा, और लोगों की इंकम बढ़ानी होगी, और जब लोगों के पास इंकम आएगा, उस इंकम से खरिद्दारी बढ़ेगी, उस इंकम से वे बढ़ेगा, उससे ही जो इंडारेक्ट विचार मन्तन करके नए तरीके की पॉलिशी गटित करके सविधान के अनुसार शाषन चलाएंगे और भारत को एक समरुद्द राष्ट बनाएंगे, तो बाबा साहब ने गोद्ध धंब की दिख्षा क्यों दी भारत को समरुद्द बनाने के लिए, भारत के विकास के लि जितने भी धर्म है, सारे धर्म तथागत के धंब में आके समाहित हो जाएंगे, क्योंकि धंब का मतलब है लाप नेचर और दुख्ध मुक्ति का मार्ग, तो यहां पर कोई भी विक्ति अगर अच्छाई का विवार करेगा, तो सद्ध गति पे आएगा और सद्ध पे आने भारत की जीडी भी जो थी, 31% के लगवक्ति आज तो माइनस तीज और अभी थोड़ी सुधर रही है, विकिर उस समय 31% जीडी थी तो भारत को प्रोग्रेशिव राष्ट बनाना, भारत की उन्नती करना, भारत की उन्नती का मतलब भारत के अंदर रहने वाले नागरीकों क उन्नती के लिए क्या क्या लगेगा, शिक्ष्या, स्वास्त, अनिवारिय, फिरी, शिक्ष्या और सास्त्र, वो स्कील बेस, रोजगार, प्रशिक्षन फिरी ये तीन चीजे फिरी अगर करते हैं, और वज्ञानिक दृष्टी को निर्मान करने के लिए विभिन चानलों से विभिन लोग विभिन प्रहचनकारी काम करें, और उन मूड लोगों के सभासंगत में जाना बंद करें कि जो कलपना आश्रित है, जो मूड बनाते हैं, जो फालतू की चीजे बोलते हैं, उनको सादू संत मानने की जरूद नहीं है, इसलिए अपना डेउलप्मेंट करो, आपका मालिक आपके अंदर में है, आप अपने आपको सशक्त बनाओ, और लोगों को सशक्त बनाने के लिए काम करो, देश के अंदर, सब के लिए शांती के लिए काम करो, सब को अच्छे रास्ते में लाने के लिए काम करो, अच्छे सनमार्ग के लिए काम करो, और बुद कार्य करने की जरुरत है , अज की युवा這裡 काम करेंगे और इक स्वविधान का राज इस नषकिव करेंगे सभीधान के नुसा वर zij काम करेंगे दिए आशा और विश्वास, नम बुधा या, नम धमाय, नम संगय,нять साधू, साधू, साधू झाल झाल